आपने अन्मेंट एरियल वेकल यानी यूएबी का नाम सुना होगा नहीं सुना तो हम आपको बता दें कि हम ड्रोन्स की बात कर रहे हैं शादी ब्यास से लेकर फिल्मों की शूटिक में अब इनका इस्तिमाल तेजी से बढ़ता जा रहा है ड्रोन्स अब शादी ब्याहा तक नहीं बलकि आपके घरों तक मैडिसन और पास्ता पीज़ा भी डिलेवर करते हैं यानी इन्हें किसी एक जगा से बैठे-बैठे ओपरेट किया जा सकता है बले ही आप उस जगा पर मौझूद ना हो इसी टेक्नोलोजी पर ड्राइवर लेस कार और कई दूसरे वहिकल्स बनाए जा रहे हैं लेकिन क्या आपने ऐसे किसी जहाज के बारे में सुना है जो बिना चालक दल के समुंदर पर तहरता हो नहीं सुना ना, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपने सुना ना हो, तो ऐसी तकनीक मौजूद ना हो दरसल चीन ने कुछ ऐसा ही जहाज बनाने का दावा किया है, जो पानी पर बिना किसी चालक दल के सफर कर सकता है इसे कहीं से भी कंट्रोल किया जा सकता है यह जहाज self-automated ही, यानि कि खुद ही operate होता है चीन के इस advanced ship का नाम है जू है यू जू है यू अपने आप में दुनिया का ऐसा पहला जहाज है, यानि इस मामले में चीन ने अमेरिका से बाजी मार ली है खबर है कि चीन इस drone carrier ship का इस्तिमाल जासूसी के लिए करने जा रहा है अगर ऐसा है तो यह खबर भारत के लिए चौकाने वाली है क्योंकि यह जहाज इतना advanced है कि आसानी से रणार की पकड़ में नहीं आने वाला गौर्दलब है कि बीते साल 15 अगस्त के आसपास चीन ने अपना जासूसी जहाज यूआन वांग 5 श्री लंका के हमबन टोटा बंदरगाहा पर भेजा था भारत ने चीन के इस जासूसी ship को लेकर श्री लंका सरकार से विरोध जताया था लेकिन चीन के कर्स के जाल में फसी श्री लंकाई सरकार चीन को मना न कर सकी खैर हम बात कर रहे हैं चीन के इस अन्मेंट सिपाई ship की तो आपको बता दे कि चीन ने मई 2022 में जू है यू का लॉंच किया था और ये ship चीन के गुआंग दौंग प्रांत में पहली बार देखा गया है चीन के अधिकारिक ट्विटर हैंडल से इस बात की जानकारी दी है बले ही चीन इस जहास को लेकर साइंटिफिक रिसर्च शिप का नाम दे रहा हो लेकिन यूआन वांग की तरह इसका मकसद ही पड़ोसी देश की confidential जानकारी जुटाना है ये ship autonomous navigation और remote control function से लेस है इसका मतलब है ये जहास अथा समंदर में अपना रास्ता खुद जूट सकता है बात करें इसको बनाने वाली कंपनी की तो इसे चाइना की सदर्ण Marine Science and Engineering Laboratory में देख रेक में तयार किया गया है चाइना क्लासिफिकेशन सोसाइटी यानी CCS ने इसे पहला intelligent ship होने का certificate दिया है चीन का कहना है कि ये drone carrier हिंद और प्रशान्त महासागर पर scientific research के लिए रवाना होगा चीन के एकवार Global Times के मुताबिक समुन्दर में इसकी यात्रा से पहले कई trials किये जा चुके है ट्राइल्स के पास होने के बाद ये ship गुआंग दॉंग पोर्ट पर पहुँचा है 2000 तन बजनी ये ship करीब 89 मीटर लंबा है एक घंटे में ये 18 नौटिकल मील यानि 33 किलो मीटर की दूरी तैकर लेता है एक्सपर्ट के माने तो research और जासूसी के लिए इस ship से एक बार में कई ड्रोन लॉंच किये जा सकते हैं यानि चीन किसी भी देश के जानकारी समुंदर में रहते हुए भी हासिल कर सकता है और उस देश को भनक तक नहीं लगेगी हालकि अब तक चीन ने इसे मिलिटरी जहाज नहीं बताया है लेकिन मारा जा रहा है कि ये चीनी नौसेना के लिए किसी बड़े हत्यार से कम नहीं है किसी बड़े है